Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. मैं बहुत देर से देख रहा हूँ, बहुत दिनों से देख रहा हूँ, एक कमेंट बहुत दिनों से स्टूडेंट्स लिख रहे हैं, that is sir transportation पर एक वीडियो ज़रूर बनाइए। सो, मैं geography का एमसीक्यू सीरीज़ ले आया हूँ, that is Indian geography M C Q M C Q series. और यहाँ पर जो मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ that is transportation. देखिए ट्रांसपोर्टेशन के क्वेश्चंस जनरली अगर आप देखेंगे बड़े फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, और ये करंट के साथ चेंज भी होते रहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। चाहे मैं नेशनल हाईवे के नाम बताऊं, अब देखिए चेंज हो गए हैं, और नेशनल वाटरवेज की बात करें, रोड ट्रांसपोर्ट की बात करें, एयरवेज की बात करें, तो क्वेश्चन चेंज होते रहते हैं। एयरपोर्ट्स नए बन रहे हैं, नए नाम आ रहे हैं, तो ये थोड़ा करंट ओरिएंटेड टॉपिक है, बट स्टिल जो इसके स्टैटिक टॉपिक है उसके एमसीक्यू सीरीज में आपके सामने लेके आ गया हूँ कि ट्रांसपोर्ट में क्या क्या टॉपिक्स है, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। एंड तक वीडियो को देखिएगा, आपको ट्रांसपोर्टेशन के टॉपिक के वीडियोस से क्वेश्चन समझ में आएंगे। Okay, so let's start. सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, एयर ट्रांसपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो कुछ स्टैटिक पार्ट तो वैसे ही रहेंगे, ठीक है, एयरपोर्ट के नाम तो ठीक है बहुत सारे हैं, अलग अलग हैं, चेंज भी होते रहते हैं, बट ऐसा क्वेश्चन जैसे when was the air transport started in India, सबसे पहले एयर ट्रांसपोर्ट इंडिया में कब स्टार्ट हुआ, ये एक बड़ा ही स्टैटिक क्वेश्चन है। अगर आपको नहीं पता होगा तो आप देखेंगे दस किलोमीटर का ये एयर ट्रांसपोर्ट स्टार्ट किया गया था इंडिया में, that is at Allahabad. उस टाइम पे इलाहाबाद कहा जाता था, आज ये प्रयागराज कहा जाता है। तो प्रयागराज से नैनी में दस किलोमीटर का ये एयर ट्रांसपोर्ट स्टार्ट किया गया था नाइनटीन इलेवन में। तो पहली बार कमर्शियली एयर ट्रांसपोर्ट जो इंडिया में स्टार्ट हुआ वो नाइनटीन इलेवन में स्टार्ट हुआ था। तो करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और याद रखिएगा उस टाइम पे इलाहाबाद था, आज की डेट में वो क्या है, that is Prayagraj. Okay, तो वहीं पर ये पहली बार एयर ट्रांसपोर्ट स्टार्ट किया गया था। तो correct answer that is option number D. बड़ा स्टैटिक क्वेश्चन है इसमें, ज्यादातर आप देखें एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसमें से एक ये भी तरीका है जो कि स्टेट सर्विसेज में पूछा जा रहा है बहुत ज्यादा कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। जैसे कि बहुत से पोर्ट के नाम से लिखे हुए हैं, ठीक है, आपसे पूछा इसमें करेक्टली मैच नहीं है, जैसे मरमुगांव पोर्ट गोवा लिखा हुआ है, पारादीप पोर्ट उड़ीसा लिखा हुआ है, मैंगलोर पोर्ट कर्नाटका लिखा हुआ है, मुंद्रा पोर्ट आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है। अब आपको इसमें से पहचानना है कौन सा रॉन्गली मैच्ड है। तो I hope आपको पता होगा तीनों ही जो पोर्ट है वो करेक्टली मैच थे। ओके, अब आप कहेंगे सर मेजर पोर्ट्स के वीडियो, नेशनल वाटरवेज के वीडियो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालना, ऑलरेडी बता चुका हूं सारा, तो एक बार जाके वो वीडियो देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा डी, मुंद्रा एयरपोर्ट या पोर्ट जो है याद रखिएगा that is located in Gujarat. तो याद रखना आपको कि जो मुंद्रा पोर्ट है वो आंध्र प्रदेश में नहीं है, वो गुजरात में है। तो यहां से option number D is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number third. This is very important. India की लार्जेस्ट शिप ब्रेकिंग यार्ड, ये फेमस क्वेश्चंस रहे हैं एग्जाम में, पीसीएस वगैरह के फेमस क्वेश्चन है कि सबसे बड़ी शिप ब्रेकिंग यार्ड जो है वो कहाँ लोकेटेड है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने दिए हैं, ओखा, पोरबंदर, कांडला, अलंग, और this is very famous. Okay, अगर आप मूवीज या सीरीज वगैरह देखते हैं तो अलंग is very famous, याद रखिएगा, which is the largest ship breaking yard जो कि गुजरात में है, ठीक है। तो आपको याद रखना है अलंग जो एक भावनगर टाउन है गुजरात में, वहां पर भावनगर डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर लोकेटेड है गुजरात में, that is Alang. तो अलंग बड़ा इंपॉर्टेंट जगह है जहां पर that is known as India की largest ship breaking yard. This is one of the famous question of every exam. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Which of the following is not located on the western coast of India? तो अगर मैं कोस्ट की बात करता हूं तो ये हो गया आपका, ये ईस्टर्न कोस्ट हो गया, ये आपका वेस्टर्न कोस्ट हो गया, ठीक है। सो दमन तो I think western coast में ही होगा। इसने पूछा वेस्टर्न कोस्ट में क्या नहीं है। ओके, जंजीरा की अगर बात करूं तो महाराष्ट्र में है, या जंजीरा फोर्ट भी है, तो ये भी नहीं है क्योंकि ये भी वेस्टर्न में हो जाएगा, है ना। रत्नागिरी ये भी महाराष्ट्र में, ये भी वेस्ट में हो जाएगा। और कराईकल की बात करूं तो ये डिस्ट्रिक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट पुदुचेरी का, जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। तो मतलब आप देखें किधर आ गया, ये ईस्टर्न कोस्ट में आ गया कि नहीं। और उसने पूछा कौन सा वेस्टर्न कोस्ट में नहीं है, तो correct answer option number D, that is Karaikal, जो कि एक इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है पुदुचेरी का, जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। तो correct answer that is option number C. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। वर्ल्ड का पहला, ये अभी रिसेंटली स्टेट सर्विसेज में क्वेश्चन आ रहा है, ये बिहार में आया, यूपी में आया क्वेश्चन, क्या कि वर्ल्ड का पहला इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो फुली इक्विप्ड है विद सोलर एनर्जी, ये लोकेटेड कहाँ है? आपने अगर प्रीवियस ईयर के पेपर दिए होंगे तो क्वेश्चन आपने बहुत देखा होगा, ऑप्शन बेंगलुरु, कोची, अहमदाबाद, है ना, ऐसे ऑप्शंस दिए गए हैं। और जनरली लोग देखते ही सोचते हैं कि अहमदाबाद में ही होगा, गुजरात में ही सब चीज़ें हो रही हैं, बट नहीं, इसका करेक्ट आंसर है कोचिन, याद रखिए। तो correct answer that is option number B, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि हर एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो रहा है ये, ठीक है। तो that is correct answer option number B. Okay, next question में आते हैं, नेशनल इनलैंड नेविगेशन इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये एक सिंपल सा इंस्टीट्यूट पूछा है पूछा ये इंस्टीट्यूट मैं आपको बताऊं टू थाउजेंड फोर में स्टैब्लिश किया गया था। ये सिचुएटेड कहाँ है? पटना, कोलकाता, पोरबंदर, उत्तराखंड लिखा हुआ है। अब आप इनलैंड नेविगेशन देखेंगे तो आप कोलकाता सोचेंगे, कोलकाता में ही होगा हेडक्वार्टर, कोलकाता में ही स्टैब्लिश किया होगा, बट कोलकाता आंसर नहीं है, इसलिए तो मैंने इस क्वेश्चन को लिया है। सर करेक्ट आंसर है पटना, याद रखिए, that is Bihar में लोकेटेड है। इसके बारे में आपको बता देता हूं, टू थाउजेंड फोर में स्टैब्लिश किया गया था, याद रखिएगा। और पटना बिहार में इसको स्टैब्लिश किया गया। किसने सेटअप किया है? Inland waterway authority of India ने स्टैब्लिश किया है national in inland navigation institute. तो ये क्वेश्चन आएगा, मैक्सिमम लोग कोलकाता लगाएंगे, जबकि करेक्ट आंसर क्या है? That is Patna. इसलिए मैं क्वेश्चन आपके सामने लेके आया हूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, longest waterway in the country. अब देखिए वाटरवेज की बात करूं, मैंने पूरे वाटरवेज आपको पढ़ाए हुए हैं, लॉन्गेस्ट से मैंने इवन क्रोनोलॉजी भी पढ़ाई हुई है, सबसे बड़ा वाटरवे कौन सा है, फिर सबसे छोटा कौन सा है, क्रोनोलॉजी भी पढ़ाई हुई है। आप कहेंगे सर कहाँ पढ़ाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहां जाके सारे वाटरवेज की वीडियो देख लेना आप वहां जाकर, ठीक है।
तो पूछा गया ना सबसे बड़ा वाटरवे कौन सा है, और नहीं भी पढ़ाया होगा तो ये पता होना चाहिए क्वेश्चन। इसका करेक्ट आंसर है that is Allahabad से हल्दिया। इलाहाबाद को प्रयागराज कहते हैं, तो प्रयागराज से Haldia that is at West Bengal, U P से वेस्ट बंगाल है। और अभी आपको पता हो गंगा क्रूज जो है, है ना, जो अभी अपनी गंगा क्रूज चली वो भी इसी वाटरवे में चल रही है, ठीक है। ये वाटरवे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सबसे बड़ा भी है, इसकी अगर लेंथ देखेंगे तो one six to zero kilometre का है। इसको स्टैब्लिश किया गया था नाइनटीन एटी सिक्स में, ओके। और किस रिवर में? गंगा रिवर पर है। और और भी वाटरवेज जो हैं उसका वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हूँ, सारे वाटरवेज आप पढ़ लेना, ओके, क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Next question, match the following. अब यहाँ पर आप देखेंगे मैच the following आपसे पूछा गया है, इंपॉर्टेंट कुछ जगहों के नाम दिए हुए हैं, पोर्ट्स के नाम दिए हैं, एन्नोर दिया है, पारादीप दिया है, ककीनाडा दिया है, ठीक है, एलपी दिया है। तो ये सारों को आपको मैच करना है कुछ स्टेट से, ओके। चलो ये जब भी क्वेश्चन आए तो मैं तो देखो इजी तरीके से सॉल्व करता हूँ। कैसे? मुझे पता है पारादीप उड़ीसा में है, सी का टू, सी का टू, तो इसका मतलब अरे आंसर ही आ गया। कभी कभी होता है भाई ऐसा गेस मिल जाता है, तो क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, पूछने का तरीका अलग है। बट याद रखिए ककीनाडा बहुत फेमस है, पूछा जाता है एग्जाम में, that is Andhra Pradesh, direct भी पूछ सकते हैं आपसे। इंदौर जो है that is at Tamil Nadu, और एलपी जो है that is at Kerala, okay. So Ennore is at Tamil Nadu. तो ये चारों हैं, आपको याद रखना है। तो correct answer that is option number A, okay. चलिए तो एक सेकंड पीछे हो गया क्वेश्चन, मैं वापस आगे कर देता हूँ। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? That is, हाँ इसका तो बता दिया था मैंने आपको, ठीक है, और that is A is the correct answer, okay, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट, ये बड़ा न्यूज में सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट, सीधा पूछा मैंने प्रोजेक्ट जो है किसको कनेक्ट कर रहा है? पाल्क बे और पाल्क स्टेट को, पाल्क बे और बे ऑफ बंगाल को, गल्फ ऑफ मन्नार पाल्क बे को, केप कॉम्बरिन को गल्फ ऑफ मन्नार को। देखिए बड़ा कंफ्यूजिंग हो गया अगर आपको नहीं पता हो तो मैं बता दूं एक इंपॉर्टेंट है, इसमें कैनाल बनाया जा रहा है। Correct answer Gulf of Mannar को पाल्क बे से, C is the correct answer, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पे मैं लिख भी रखा है कि ये जो इसका करेक्ट आंसर है that is option number C, okay, Gulf of Mannar को पाल्क बे से। यहाँ पे एक शिपिंग कैनाल प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है जो कि गल्फ ऑफ मन्नार को पाल्क स्टेट से, याद रखना आपको कनेक्ट कर रहा है, तो this is important है ना। तो इसका correct answer that is option number C, okay. तो ये आपके एग्जाम में आ सकता है, तो गल्फ ऑफ मन्नार से कनेक्ट कर रहा है, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं next, which among the following has the largest shipyard in India? सबसे बड़ा शिपयार्ड कहां पर है? अब सबसे बड़ा शिपयार्ड कभी गूगल करोगे आपको आंसर तुरंत आ जाएगा, that is Cochin. तो याद रखना है इसका correct answer that is option number B, है ना। शिपयार्ड और डॉकयार्ड की बात करें तो ये ऐसी होती है, ऐसी जगह होती है यहाँ शिप्स क्या होती है, रिपेयर्ड होती हैं, बिल्ड होती हैं, और ऐसी अगर देखें सबसे बड़ा कौन सा है तो आंसर है Cochin. Answer correct answer is that is option number B, okay. Next question number eleventh, इसमें से मैंने पूछा है कोची सीपोर्ट, आपने देखा होगा कोची सीपोर्ट बिल्कुल है ना। अब कोची सीपोर्ट की लोकेशन कहाँ होगी ये पता होना चाहिए। मैं आपको बता दूं केरल में है, ठीक है। कोचिन कहाँ पर है? केरल में है, ओके। अब पूछा गया है यहाँ पर, अब देखो geography को किससे कनेक्ट किया गया, किस कोस्ट से एसोसिएटेड है? Malabar coast, Konkan coast, Coromandel coast, north Circular coast. Okay, ये चार ऑप्शन दिए। अब आपको पता होना चाहिए कोस्ट कहां पर बने हुए हैं, ठीक है, तभी आंसर पता। कोंकण कोस्ट इधर गोवा साइड में है, महाराष्ट्र साइड में है, मालाबार कोस्ट है ये केरल साइड में। तो correct answer option number A है मालाबार कोस्ट। बट आपको सारे पता होना चाहिए, कोरोमंडल, ये सारे एग्जाम में आ सकते हैं, याद रखिएगा। तो correct answer option number A है मालाबार कोस्ट। जिसको नहीं बनाए क्वेश्चन प्लीज मेरे लेक्चर्स देखो, वहाँ मैंने पूरे हर चीज़ पढ़ाई हुई है, किस तरह क्वेश्चंस आते हैं वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो correct answer that is option number A. Okay, question number twelfth में आते हैं। सलवुड की अगर मैं बात करूँ, सबसे ज़्यादा ये किस इंडस्ट्री में, याद रखिएगा, in which industry salwood is used mostly, सबसे ज़्यादा कहाँ यूज किया जाता है? पेपर बनाने में, मैचेस में, है ना, कत्था बनाने में या रेलवे स्लीपर्स बनाने में। ये चार ऑप्शन हैं। और अगर आप रेलवे में ट्रेवल किया होगा आपने तो रेलवे जो स्लीपर होती है याद रखिएगा इसी सलवुड से बनती है। तो ये जो इंडस्ट्री है वो रेलवे स्लीपर्स की है। तो correct answer that is option number D. बड़ा ही स्टैटिक क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया ट्रांसपोर्टेशन बहुत स्टैटिक क्वेश्चन या करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आते हैं। रेलवे स्टाफ कॉलेज, सीधा क्वेश्चन है, ये जो रेलवे स्टाफ कॉलेज है कहाँ लोकेटेड है? रेलवे स्टाफ कॉलेज मद्रास में, वडोदरा में, इलाहाबाद में, हैदराबाद में, कहाँ पर लोकेटेड है? डायरेक्ट क्वेश्चन है, स्टैटिक, गुजरात में वडोदरा में। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है। ट्रेनिंग वगैरह यहाँ पर होती है, याद रखिएगा National Academy of Indian Railways, जो इंडियन रेलवे के एग्जाम दे रहे हैं उनको पता होगा रेलवे स्टाफ कॉलेज के बारे में, that is located in Vadodara Gujarat. Okay, next, अब ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट कोच फैक्ट्रीज लिखी हुई हैं, फैक्ट्रीज हैं और इधर उनकी प्लेसेस लिखी हैं, आपको मैच the following करना है। अगेन मैच the following में तो मुझे जो आता है मैं वहां से मैच करता हूँ। ओके, तो रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला, मैं ए का थ्री मैच करूंगा, ए का थ्री मतलब सीधे आंसर आ गया, बार बार आंसर ही आ जा रहा है मेरा, ठीक है। डीजल लोकोमोटिव मैं मैच करूंगा, that is Varanasi में। ओके, सो सी का फोर, ओके सी का फोर, करेक्ट आंसर डी है। थ्री वन फोर टू, तो थ्री वन मतलब बी का वन है बैंगलोर, व्हील और एक्सेल प्लांट जो है वो बैंगलोर में है, और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है वो पेरम्बूर में है, याद रखिएगा। डायरेक्टली मैच करने से ही आ गया। तो ये जो मैच the following होते हैं ना बहुत ईजी होते हैं, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ मैच the following कभी नहीं छोड़ना है। आपको नहीं भी बन रहा हो ना स्टिल अटेम्प्ट करना है, आंसर आपका आएगा, ठीक है। थोड़ा सा रिस्क कभी कभी दो परसेंट का होता है, वरना जनरली आपको बोनस क्वेश्चंस मैं इनको कहता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये है कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। अब रेलवे जोन्स आपको पता होना चाहिए। देखो मैंने रेलवे जोन भी पढ़ाया हुआ है, मैं सी पोर्ट भी पढ़ा चुका हूँ, रेलवे जोन भी पढ़ा चुका हूँ, वाटरवेज भी पढ़ा चुका हूँ। सब कहाँ मिलेंगे लेक्चर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। स्टार्टिंग से लेक्चर्स देख रहे होते तो मिल जाते मेरे लेक्चर, नहीं देख रहे हो कोई बात नहीं, जाकर इस लिंक को देख लेना, वहां पर आपको मेरे सारे रेलवे जोन्स के भी लेक्चर मिल जाएंगे। अब इसमें बोला करेक्टली कौन सा मैच नहीं है, not correctly. North Eastern Railway Gorakhpur सही है, है ना। ईस्टर्न रेलवे कोलकाता ये भी सही है। South East Central Railway Bilaspur ये भी सही है।
तो साउथ ईस्टर्न रेलवे भुवनेश्वर ये रॉन्ग है, ठीक है, साउथ ईस्टर्न रेलवे का भुवनेश्वर नहीं है। तो मैं आपको चलिए दोनों बताया तो भुवनेश्वर किसका है, करेक्ट आंसर इसका क्या है? करेक्ट आंसर तो बी है, क्योंकि बी जो है वो रॉन्गली मैच था, ठीक है। साउथ ईस्टर्न रेलवे की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा साउथ ईस्टर्न रेलवे जो है वो कोलकाता में लोकेटेड है। कहां पर? कोलकाता में। तो भुवनेश्वर में क्या है? भुवनेश्वर हेडक्वार्टर है ईस्टर्न कोस्टल रेलवे का, याद रखिएगा ईस्टर्न कोस्टल रेलवे का जो है वो हेडक्वार्टर कहाँ है? That is Bhubaneswar. But जो पूछा गया साउथ ईस्टर्न रेलवे, इसका कोलकाता ही है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। अब आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है ऐसा कौन सा हेडक्वार्टर है वो जो तीन, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, थ्री रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है वो, ठीक है। उसका नाम आपको बताना है, मैं ऑप्शन दे रहा हूं मुंबई या कोलकाता, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। तो यहां पर करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fifteen, North Central Railway Zone का हेडक्वार्टर बताओ। सीधा क्वेश्चन है, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे जोन का, इसलिए कह रहा हूं रेलवे जोन का हेडक्वार्टर याद कर लो, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रयागराज, जबलपुर, भोपाल, दिल्ली, सीधा सा ऑप्शन दिया है, तो करेक्ट आंसर है that is Prayagraj, जिसको आप इलाहाबाद भी पहले कहते थे। तो ये स्टैटिक क्वेश्चन है, याद होने चाहिए सारे रेलवे जोन के हेडक्वार्टर्स। नेक्स्ट, जवाहर टनल जो है वो किस प्लेस से पास होता है? This also very important. Srinagar जाओ कभी और श्रीनगर से लेह को कनेक्ट करना है तो यही पास है जवाहर टनल, जो पास किस में है? जोजिला पास, याद रखिएगा। तो किस पास से पास होता है? That is Zojila पास, जो कि श्रीनगर को लेह से कनेक्ट करता है, और जवाहर टनल भी यहीं पर बना हुआ है। डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसमें ज्यादा डिस्कशन अगेन करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर एटीन, सब कौन सा स्टेट रैंक वन पर है in terms of length of road, मतलब सबसे ज्यादा लेंथ ऑफ रोड जो है वो स्टेट में है, Maharashtra, U P, Madhya Pradesh, Rajasthan. But I think आप लोग इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करोगे ऐसे कि सर मध्य प्रदेश तो नहीं हो सकता महाराष्ट्र और यूपी के सामने, राजस्थान भी कट कर सकते हो आप, इन दोनों में कंफ्यूज हो सकते हो कि यूपी यार बड़ा स्टेट है, महाराष्ट्र में कितनी होगी। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है महाराष्ट्र में, याद रखिएगा सबसे ज्यादा स्टेट रैंक फर्स्ट करता है in terms of length of road, तो correct answer that is option number A Maharashtra. Okay, और लास्ट क्वेश्चन आज का ट्रांसपोर्टेशन का, नहीं सॉरी लास्ट नहीं, अभी दो और बचे। ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, अगर आप देखेंगे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बन रहा है, एक ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर बन रहा है। ओके, ये ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर जो है मैं आपको बता दूं असम से गुजरात कनेक्ट कर रहा है। तो आपको बताना है किन दो पॉइंट्स सेंटर नोड्स को कनेक्ट कर रहा है, गुवाहाटी से अहमदाबाद, कांडला से तिनसुकिया, ईटानगर से जामनगर या सिलचर से पोरबंदर। तो प्लीज अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखे होंगे indian geography के तो बहुत आराम से बन जाएगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है सिलचर से पोरबंदर, रिमेंबर। सो सिलचर से पोरबंदर जो है वो कनेक्ट कर रहा है, तो correct answer that is option number A. Okay, और लास्ट क्वेश्चन जाते जाते ट्वेंटी क्वेश्चन, प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना, ठीक है, प्रधानमंत्री की भारत को जोड़ने की जो परियोजना है वो किससे रिलेटेड है? कम्युनिकेशन से, सोशल इंटीग्रेशन से, रिवर्स को इंटरलिंक करने से या डेवलपमेंट ऑफ हाईवे से। Okay, these are the four options, you have to choose the correct answer.
प्रधानमंत्री भारत जोड़ो अब परियोजना is related to development of highways. तो correct answer is that is option number D. बहुत लोग गलत लगा देते हैं जल्दबाजी में, करेक्ट आंसर डी है। ओके, तो यहाँ पर मेरा लेक्चर जो है वो कंप्लीट होता है। I hope आपको ट्रांसपोर्टेशन के क्वेश्चन समझ में आए होंगे। बहुत सारे मैं आपको बताया, वाटरवेज का वीडियो हो गया, पोर्ट का वीडियो हो गया, ठीक है, फिर then आपका रेलवे जोन का वीडियो हो गया, ये मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वो भी आप जरूर याद कर लें। ओके, और एक होमवर्क दे रहा हूँ आपको, deepest port of India, comment box में आपको मुझे बताना है which is the deepest port of India, comment box में मेंशन करो, ठीक है। अब अगली बात बता दूं, अगर आपको पढ़ने की स्ट्रैटेजी जाननी किस तरह पढ़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये वीडियो जरूर देखो, इससे आपको समझ में आएगा कि आपको किस तरह पढ़ना चाहिए। अगर आप हमको डोनेट करना चाहते हैं, ये हमारा फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर है, ये जस्ट वॉलेंटरली है। अगर आपको वीडियो पसंद आया, आपकी बात हमने मानी है, अगर आप कुछ कंट्रीब्यूट करते हो, एक रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, जितना भी आप कर सकते हो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो, it's only voluntarily. Okay, अगर आप हमारे नोट्स ऑर्डर करना चाहते हो जो हैंड रिटन है, नोट्स ऑर्डर कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है मेरा, कॉन्टैक्ट पर व्हाट्सएप करो, मैं आपको नोट्स के बारे में डिटेल बताऊंगा। लेक्चर्स देखना चाहते हो तो उसके लिए एप्लीकेशन डाउनलोड करो, देवाशीष क्लासेस, वहाँ पर आपको मेरे सारी आपको एप्लीकेशन सारी क्लासेस मिल जाएंगी। ओके, कोर्सेज अगर चाहिए आपको प्रॉपर तो आप एक बार एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, यूपीएससी से लेके जनरल स्टडीज़ के सारे कोर्सेज आपको मेरे एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। ओके, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बड़ी मेहनत करते हैं इस वीडियो को बनाने के लिए, I hope आपको पसंद आया। और जम्मू एंड कश्मीर के स्टूडेंट सबसे ज़्यादा आप लोगों ने ही इस वीडियो के लिए कमेंट किया था, तो अब आपको ही रिटर्न में इस वीडियो को पूरे जम्मू एंड कश्मीर में इस वीडियो को पहुंचाना पड़ेगा मेरे साइड से, क्योंकि आप लोग के साइड से ही सबसे ज़्यादा इस पर कमेंट आए थे। I hope आप इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा सकेंगे। ओके, प्लीज़ शेयर करिए वीडियो को, कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। Thank you.